हेलो एवरीवन, आज मैं बनाने वाली हूँ batata vada. इसे आप घर पर बहुत आसानी से बना सकते हैं और इसके साथ मैं बनाऊँगी हरी चटनी भी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सो, मैंने यहाँ तीन उबले हुए आलू लिए हैं। आलू उबल जाने के बाद इन्हें ठंडा होने दिया और उसके बाद इन्हें दो से तीन घंटे के लिए फ्रिज में रख देना है। इससे इन आलू का मॉइस्चर कम हो जाएगा और इनसे जो बॉल्स बनेंगे वो बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। अब इन आलूओं को घिस लेंगे। आप चाहें तो इन्हें फोक की मदद से या मैशर की मदद से मैश कर सकते हैं। ये आलू हल्के ठंडे हैं जिसकी वजह से थोड़े कड़े हो गए हैं तो इन्हें मैश करने में थोड़ी सी मेहनत लगेगी। मैं इन्हें काफ़ी बारीक घिस रही हूँ, आप चाहें तो थोड़ा मोटा भी घिस सकते हैं। आलू अच्छे से घिस गए और इसमें ज़्यादा बड़े पीसेस नहीं हैं। अब इसमें डालने के लिए तड़का बना लेते हैं। एक ग्राइंडर जार में छः लहसुन, चार हरी मिर्च और एक इंच अदरक ले लेंगे और इन्हें दरदरा पीस लेंगे। इसे बिना पानी डाले पीसना है। ये देखिए, पीसने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा। इसके बाद एक पैन में लगभग तीन टेबलस्पून ऑयल ले लेंगे। इसमें आधा चम्मच राई डाल देंगे। गैस की फ्लेम को लो रखिएगा। राई हल्का चटकने लगा है। अब इसमें आधा चम्मच उड़द दाल ऐड करेंगे। अब इसे कुछ सेकंड के लिए पकाएँगे जब तक कि इसमें हल्का सा कलर चेंज ना आ जाए। इसे बहुत ज़्यादा लाल नहीं करिएगा, बस हल्का सा कलर चेंज आपको दिखेगा, तभी तक पकाइएगा। अब इसमें लगभग दो चम्मच कड़ी पत्ता कट करके डाल देंगे और इसके साथ में जो हमने पेस्ट बनाया था अदरक लहसुन मिर्च का, वो भी डाल देंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो मिनट के लिए पका लेंगे, जिससे जो लहसुन का कच्चापन स्मेल है वो चली जाएगी और जो उड़द दाल है वो भी अच्छे से पक जाएगी। ध्यान रखिएगा, जो लहसुन है उसे लाल नहीं करिएगा, इसलिए इसे हम धीमी आंच पर पका रहे हैं। सारी चीज़ें अच्छे से पक गई हैं। अब इसमें एक चम्मच हल्दी ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें और कोई मसाला नहीं ऐड करना है। इसे बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएँगे, ये बहुत ही बढ़िया बनेंगे। सो हमारा तड़का बिल्कुल रेडी है। अब इसे आलू के ऊपर डाल देंगे। इसके बाद इसमें धनिया की पत्ती डाल देंगे। इसमें एक चम्मच या स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। ध्यान रखिएगा कि तड़के में भी हमने हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है, तो उस हिसाब से आप इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड करिएगा, वरना स्किप भी कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमारी आलू की स्टफिंग बिल्कुल रेडी है। अब इसे वड़े बना लेते हैं। थोड़ा सा स्टफिंग हाथों पर लेकर इसे इस तरीके से गोल करते हुए वड़े की शेप दे देंगे। ये देखिए, बहुत आसानी से वड़ा बन गया है। इसी तरीके से बाकी वड़े भी बना लेंगे। आप वड़े की साइज़ को अपने हिसाब से रख सकते हैं। बहुत बड़े बड़े वड़े नहीं बनाइएगा, थोड़े छोटे बनाइएगा तो खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। सारे आलूओं की स्टफिंग से इस तरीके से बॉल बनाने के बाद अब बेसन का घोल तैयार कर लेते हैं। एक बोल में आधा कप बेसन ले लेंगे।
अब इसमें डेढ़ टेबल स्पून चावल का आटा डाल देंगे। इससे जो वड़े हैं काफ़ी क्रिस्पी बनेंगे। इसके बाद इसमें स्वाद अनुसार नमक और आधा चम्मच हल्दी, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका एक गाढ़ा घोल तैयार कर लेंगे। घोल को गाढ़ा रखिएगा, तभी जो हमारे आलू के बॉल्स हैं उनके ऊपर बेसन की कोटिंग बिल्कुल परफेक्ट आएगी। इसमें एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, जिसे खाने वाला सोडा भी कहते हैं, वो ऐड करेंगे। चावल के आटे की वजह से जो वड़े हैं काफ़ी क्रिस्पी बनते हैं। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप बेसन के घोल में दो चम्मच गर्म तेल ऐड कर सकते हैं। अब इस बेसन के घोल को दो मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हरी चटनी बना लेते हैं। एक ग्राइंडर जार में एक कप धनिया की पत्ती ले लेंगे। अगर आपके पास पुदीना के पत्ते हों तो आप वो भी डाल सकते हैं। पाँच हरी मिर्च डाल देंगे। मिर्च आप अपने आप से ज़्यादा कम कर सकते हैं। एक इंच अदरक डाल देंगे। एक टेबलस्पून भुनी हुई मूंगफली डाल देंगे। डेढ़ टेबलस्पून इसमें दही डाल देंगे। दही की वजह से इस चटनी का टेस्ट और कलर भी बहुत अच्छा आएगा। इसमें एक चम्मच या स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और उसके बाद इसे पीस लेंगे। पीसने के बाद इसे एक बोल में निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कलर कितना बढ़िया आया है चटनी का। अब वड़े बना लेते हैं। आलू के बॉल को बेसन के इस घोल के साथ अच्छे से कवर कर देंगे। ऑयल सही गर्म है या नहीं ये चेक करने के लिए थोड़ा सा बेसन गिरा दे ऑयल में। अगर बेसन घोल तुरंत ऊपर आ जाता है, इसका मतलब ऑयल बिल्कुल सही गर्म है। अब इसमें एक एक करके जितनी कढ़ाई में बॉल्स हैं उतने डाल देंगे। सारे वड़े डालने के बाद इन्हें दो मिनट तक बिल्कुल टच नहीं करिएगा और इसके बाद इन्हें हल्के हाथ से पलट लेंगे। ध्यान से हल्के हाथ से पलटिएगा, जो वड़े हैं वो ऑयल में फट ना जाएँ। इन्हें बीच बीच में एक से दो पलटते रहेंगे और इन्हें तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये हल्के लाल ना हो जाएँ। अगर आपने बेसन के घोल में कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर या देगी मिर्च का इस्तेमाल किया तो जो आपके वड़े हैं वो हल्के ब्राउन हो जाएँगे कलर में। इसी के साथ जो हमारे बटाटा वड़े हैं बिल्कुल रेडी हैं, इन्हें कढ़ाई से निकाल लेंगे। ये देखिए बटाटा वड़े पर कितने बढ़िया कलर आया है। अगर आप इन वड़ों को राउंड शेप की जगह थोड़ा चपटा कर देंगे तो ये Vada Pav के वड़े जैसे बन जाएँगे, तो आप Vada Pav भी खा सकते हैं। नेक्स्ट अब मिर्ची फ्राई कर लेते हैं। अगर आपको मिर्ची नहीं पसंद है तो आप इसे ना फ्राई करें। मिर्च को फ्राई करने से पहले बीच से कट लगा देना है, वरना ये तेल में जाते ही फटने लगेगी। कुछ सेकंड पका लेने के बाद इन्हें ऑयल से निकाल लेंगे। तो हमारी फ्राइड मिर्ची बिल्कुल रेडी है। ये देखिए batata vada बिल्कुल परफेक्ट बने हैं, बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट। ये batata vada बच्चों बड़ों हर किसी को बहुत पसंद आएँगे। इसे आप गर्मा गर्म सर्व करें जो हमने हरी चटनी बनाई थी उसके साथ। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।